जब तक आपको यह नहीं लगता या यकीन नहीं हो जाए कि आप संसार का सबसे महत्पूर कारे कर रहे हो तब तक आप उस कारे में सफल नहीं हो सकते हों किसी कारे में सफल होने के लिए उसके लिए नौलेज चाहिए ग्यान चाहिए अभी तक जो ग्यान प्राप्त हो चुका है वो जानकारी चाहिए पश्चमी या अमेरिकी देश किसी कारें में या तकनीक में क्यों सफल हो रहें क्योंकि अभी तक जो खोजे हो चुकी या ग्यान मिला है उसकी दोड में लगे हुए है और जो प्राचिन ग्यान है उसको भी प्राप्ट करना चाहते है जिसके पास आज ज्ञान है, वही महाशक्ती है, इसलिए ज्ञान इकटा करो, और जो भी कर रहे हो इतना मेत्पुर्ण करो, और उसे मेत्पुर्ण मानो कि आप संसार का सर्वस्रेश्ट कार कर रहे हो अभी, तो आप उस कार जीतते हैं, वो कोई बड़ी चीज नहीं लेते है लेकिन उस कारे कोई महत्पून समझ कर उस पर एक नई खोज कर देते हैं या महान कारे कर देते हैं तो संसार उन्हें पेशानता है उनकी महत्ता को स्विकार करता है इसलिए कोई कारे छोटा या बड़ा नहीं है इस स्वामी विका दंदे विकार किस भाव से किया जा रहा हूं मैधपून है मंदिर बनाने वाला मजदूर मजदूरी के रूप में भी मंदिर की इड़ को चुन सकता है उठा सकता है रेत उठा सकता है लेकिन यूँ सोची के हम बगवान का कार कर रहे हैं तो एक महान कार होता है यही बावना उसको महान मनाती है और संचार में मैद्पुन व्यक्ति भी